सब्सक्राइब करो National Biography Channel को और प्रेस करो इस बेल आइकन को ताकि आप देख सकें वीडियोस सबसे पहले। आजकल के राइटर्स के लिए एक आदर्श और प्यार को एक नया रंग देने वाले लेखक chetan bhagat की भी कहानी बहुत ही संघर्ष भरी रही है। आज मैं आपको इस वीडियो में chetan bhagat की ही कहानी बताऊंगा। चेतन का जन्म 22 अप्रैल 1974 में न्यू दिल्ली में हुआ। उनके पिता एक आर्मी ऑफिसर थे और माँ सरकारी नौकरी करती थी, जिसकी वजह से उनका बचपन बहुत ही मुश्किलों में बीता। उन्होंने अपनी schooling army public school Delhi से करी। वो बहुत ही शांत स्वभाव के बच्चे थे। उनके 12th में बहुत अच्छे मार्क्स आए। फिर उन्होंने बहुत मेहनत करके आईआईटी में एडमिशन भी ले लिया। आईआईटी दिल्ली से उन्होंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग करी और वहीं से अंडर ग्रेजुएट की डिग्री ले ली। पर उनका मन ज़िंदगी में और पढ़ाई करने का था, तो उन्होंने मैनेजमेंट की डिग्री लेने के लिए आईआईएम अहमदाबाद ज्वाइन करा। हालांकि वो पढ़ने में बहुत अच्छे थे, तो इसी वजह से उन्हें आईआईएम में बेस्ट स्टूडेंट का अवार्ड भी मिला था। पर उसी वक्त ज़िंदगी में एक मोड़ आया और आईआईएम में ही उन्हें एक लड़की से प्यार हो गया। उस लड़की का नाम था अनुषा सूर्यनारायण। पढ़ाई ख़त्म करने के बाद अनुषा और चेतन ने शादी भी कर ली और समय के बीतते बीतते उनके अंदर का राइटर भी जिंदा होने लगा। फिर चेतन की नौकरी गोल्डमैन सैचेस में हांगकांग में लग गई, जहां शुरुआती दिनों में तो वो बहुत ही जोश से काम करते थे, पर धीरे धीरे वो अपनी नौकरी के साथ बोर होने लगे और इसी वक्त उनका राइटिंग की तरफ भी ध्यान बढ़ने लगा। फिर वो अपने काम में भी काफ़ी परेशान रहने लगे, तो उन्होंने एक किताब लिखने का फैसला करा। इसी के बाद उन्होंने 5 Point Someone novel लिख दी। पर किताब पे ज़्यादा ध्यान देने की वजह से उनका ध्यान ऑफिस से कम होने लगा। वो काफ़ी छुट्टियां लेने लगे और उनका काम भी पेंडिंग रहने लगा। अब उनके बॉस ने भी उन्हें निकालने का फैसला कर लिया था। जब उन्हें कंपनी से निकाल दिया गया तो उन्होंने फुल टाइम राइटिंग करने का फैसला करा। अपनी लग्जूरियस लाइफ को छोड़कर उन्होंने सपनों का पीछा करने का फैसला कर लिया था। इसीलिए वो हांगकांग को छोड़ के मुंबई आ गए। इसी संदर्भ में कवि ने क्या खूब लिखा है कि जिसने अपना आराम छोड़ दिया ख्वाबों में, ध्यान से देखो कुछ तो जान होगी उसके इरादों में। फिर उन्होंने 2004 में अपनी बुक 5 Point Someone को पब्लिश किया। उनकी ये बुक बेस्ट सेलर बन गई। उस पर इंडिया की सुपरहिट मूवी 3 इडियट्स बनी। इसके बाद भी उन्होंने कई ब्लॉकबस्टर बुक्स लिखी, जैसे a night at the call centre, 3 mistakes of my life और भी कई। फिर उन्होंने अपनी खुद की कहानी लिखते हुए अपनी ही लव स्टोरी लिख दी, 2 States, जो कि इंडिया की बेस्ट सेलर बनी। फिर धीरे धीरे करके उनकी बुक्स पे मूवीज़ बनने लगी, जिससे वो यूथ में काफ़ी पॉपुलर हो गए। फिर चेतन ने स्क्रीन प्ले में आने का तय किया और किक मूवी से उन्होंने शुरुआत करी, जो कि काफ़ी हिट भी हुई। अब उन्होंने एक और बेहतरीन बुक Revolution 2020 से यूथ के दिलों में जगह बना ली थी।
अब chetan bhagat भी एक जाने माने राइटर बन चुके थे। फिर उनकी बुक पर बनी मूवी काई पोचे के लिए उन्हें बेस्ट स्क्रीन प्ले का अवार्ड भी मिला। आज के टाइम पर उनकी हर बुक पर एक न एक मूवी बन ही रही है, जो कि बहुत ही प्रशंसा वाली बात है। 2014 में उनकी बुक Half Girlfriend आई, जो कि बाकी बुक्स की तरह ही खूब चली और इस पे भी मूवी बन चुकी है, जिसमें अर्जुन कपूर और श्रद्धा कपूर लीड रोल में हैं। उन्होंने उसी बीच टाइम्स ऑफ इंडिया और हिंदुस्तान टाइम्स के लिए कॉलम राइटिंग भी स्टार्ट कर दी थी। और 2016 में चेतन को फोर्ब्स मैगजीन ने टॉप सेलिब्रिटीज़ ऑफ इंडिया में 40th rank the out of 100। आखिरकार जिस इंसान ने अपने सब ऐशो आराम अपने सपनों के लिए छोड़ दिए, अंत में उनके सपने पूरे हुए। इसीलिए कहते हैं, सपने पूरे हों या ना हो, पर हमें हमेशा कोशिश करते रहनी चाहिए। और इसी संदर्भ में एक कवि ने क्या खूब लिखा है, तारों तक हम भले ही ना पहुंच सके, पर हमारी निगाहें हमेशा उनकी तरफ होनी चाहिए। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं। और अगर आपने इस वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किया है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियोस आपके लिए हर हफ्ते लाता रहूँगा। सब्सक्राइब करो National Biography Channel को और प्रेस करो इस बेल आइकन को, ताकि आप देख सकें वीडियोस सबसे पहले।